Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सूजी के गोलगप्पों की ये मज़ेदार सी रेसिपी। इन्हें बनाना बहुत ही आसान होता है, प्लस ये मिनटों में बनकर रेडी हो जाते हैं। तो आइए अब बिना कोई देर किए स्टार्ट करते हैं। suji ke golgappe बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक कटोरी सूजी। ये बारीक वाली सूजी है, इसे मैंने एक बार और मिक्सर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया था। ये लगभग ढाई सौ ग्राम सूजी है। थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लिया है। यहाँ पर मैंने लिया है baking powder, जिससे कि हम केक बनाते हैं। और ये मैंने लिया है आधा ग्लास गर्म पानी। अब हम लेंगे एक बड़ी सी परात, उसके अंदर हम डाल देंगे ये सूजी। हमें सूजी बारीक वाली ही लेना है। अगर आपके पास बारीक सूजी नहीं है तो आप एक बार और इसे मिक्सर में चला लें। आधी चम्मच baking powder. अब हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें इसमें नमक नहीं डालना होता है। अब हम इसमें डालेंगे तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल। ये सिंपल हमारे खाने का तेल है जिससे हम सब्जियां वगैरह बनाते हैं। तीन चम्मच डालना है हमें। और अब इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम एक बार इस तरह से मुट्ठी बांध कर देखेंगे कि ये अच्छे से बन रहा है या नहीं। ये अच्छे से बन रहा है, इसका मतलब ये है कि ये बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा गर्म पानी डालकर अच्छे से एक डो रेडी करेंगे। हमें इसका टाइट डो रेडी नहीं करना है, हमें नॉर्मल इसका डो रेडी करना है जो कि हम रोटी का करते हैं। क्योंकि जब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे तो हमारी सूजी ऑटोमेटिक सेट हो जाएगी, फूल जाएगी और हमारा पानी भी सारा एब्जॉर्ब कर लेगी। इसलिए आप स्टार्टिंग में ही इसे टाइट ना करें, थोड़ा सा डो को लूज़ ही रखें, रोटी जैसा। ये देखिए मैंने अच्छा सा डो रेडी कर लिया है। अब हम इसे कवर करके 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, हमारा डो अच्छे से सेट हो चुका है। ये देखिए हमारा डो पहले से थोड़ा टाइट हो चुका है, हमने इसे थोड़ा सा लूज़ रखा था। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा और ऑयल डालेंगे और अच्छे से इसे मसल मसल कर चिकना बना लेंगे। इसी के ऊपर हमारी पानी पूरी डिपेंड करेगी, हमारे डो के ऊपर। ये देखिए हमें इसे बहुत अच्छे से मसल मसल कर चिकना बनाना है और बहुत ही अच्छा डो रेडी करना है, स्मूथ डो बिल्कुल। अब हम परात को हटा देंगे और इसे एक फ्लैट प्लेटफॉर्म पर इस तरह से रोटी बेल लेंगे।
आप सोच रहे होंगे हम panipuri की जगह रोटी क्यों बेल रहे हैं, लेकिन ये बहुत अच्छी ट्रिक है panipuri बनाने की। ये देखिए, मैंने यहाँ पर एक मोटी रोटी बना ली है, सारे डो की एक ही रोटी बनाई है। अब मैंने यहाँ पर एक बोतल का ढक्कन लिया है, उससे हम इसकी कटिंग निकालेंगे गोल गोल। इससे होगा ये कि हमारी सारी panipuri की साइज़ एक जैसी रहेगी, कोई panipuri बड़ी या छोटी नहीं रहेगी, क्योंकि हमारे पास और कोई टूल नहीं है panipuri बनाने का, इसलिए हम इस तरह से ढक्कन की हेल्प से कर रहे हैं। Panipuri की साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं। मैं यहाँ पर छोटी साइज़ की panipuri बनाऊंगी, इसीलिए मैंने यहाँ पर छोटी साइज़ का ढक्कन लिया है। ये देखिए, मैंने सारी कटिंग निकाल ली है। उसके अलावा ये जो साइड वाला डो बचा था, इसकी भी हम एक बार और मोटी रोटी बनाएंगे और फिर ढक्कन की हेल्प से इसकी कटिंग निकाल लेंगे। पहले हम सारी लोइयों को एक बोल में डाल देंगे ताकि ये सूखे ना। हमें यह सारा काम बहुत ही फास्ट करना है, क्योंकि अगर हमारी लोइयों के ऊपर हल्की सी भी लेयर आ जाती है, सूख जाती है, तो हमारी panipuri अच्छे से नहीं फूलेगी। और हाँ, एक ख़ास बात का आप ज़रूर ध्यान रखें कि आप ये सब करने के दौरान फ़ैन ऑफ रखें, क्योंकि पंखे के नीचे ये बहुत ही जल्दी सूख जाएगी और जब आप इसे बेलेंगे तो हमारी panipuri जो है वो अच्छे से नहीं फूलेगी। हमें इन लोइयों को बिल्कुल भी नहीं सूखने देना है, इन्हें जल्दी से कवर करते जाना है बोल में डालने के बाद। ये लास्ट डो बचा है, अब इसे हम डायरेक्ट ही छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेंगे और गोल-गोल बनाकर इसके अंदर डाल देंगे। मैंने ये सारे बनाकर रेडी कर लिए हैं छोटे-छोटे बॉल्स। अब हम, मैंने ऑयल भी गर्म होने के लिए रख दिया है, साथ ही मैं यहाँ पर ये बेलती जा रही हूँ panipuri, क्योंकि हमारा ऑयल अच्छे से गर्म होगा तब तक हम ये सारी लोइयाँ बेल लेंगे। हमें यहाँ पर बिल्कुल भी देर नहीं करनी है, वरना हमारी panipuri नहीं फूलेगी। लोई बनाने के बाद सबसे पहले आपको ऑयल गर्म होने के लिए रखना है, उसके बाद आप इसे बेलना स्टार्ट करें। ये देखिए, मैंने 50% panipuri बना ली है, 50% मैं ढककर रख दूंगी, वो बाद में बनाऊंगी। ये देखिए, मैंने ऑयल यहाँ पर गर्म होने के लिए रख दिया था। हमारा ऑयल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। हमें ऑयल को बहुत ही अच्छे से गर्म करना है और जब आप panipuri डालें उस टाइम पर आप गैस का फ्लेम मीडियम कर दें। ये देखिए, आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम पूरी इसके अंदर डालते जा रहे हैं ये किस तरह से बहुत ही अच्छे से फूल कर ऊपर आ रही हैं। ये देखिए, हमारी सारी panipuri फूलकर बहुत ही अच्छे से ऊपर आ गई है। इसका मतलब ये है कि हमारी panipuri जो है वो बिल्कुल परफेक्ट बनी है।
फ्राई करने के दौरान आप गैस का फ्लेम मीडियम रखें, ध्यान रहे, वरना हमारी सारी panipuri जो है वो जल जाएगी। और सूजी की panipuri को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं किया जाता है, इन्हें हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक ही फ्राई किया जाता है। और कुछ लोग इसे सिर्फ एक साइड से ही सेकते हैं, आप भी चाहे तो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे हल्का सा अलट पलट कर लूँगी। एक साइड से हल्का सेकूँगी, एक साइड से थोड़ा सा डार्क। ये देखिए हमारी panipuri बनकर रेडी हो गई है। ये बिल्कुल परफेक्ट कलर आया है इसमें। अब हम इसे निकाल लेंगे। ये हमने एक राउंड की panipuri बनाकर रेडी कर ली है। अब हम दूसरे राउंड की panipuri भी इसी तरह से बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमारी panipuri कितनी शानदार बनी है। आप मेरी इस panipuri की रेसिपी या suji ke golgappe की रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। आप मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो। अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आप देख सकते हैं हमारी panipuri कितनी अच्छी बनी है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू।